Welcome to my channel Tips Theatre channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। सुंदर व गोरा चेहरा किसे पसंद नहीं है? यही कारण है कि हाँ अपने चेहरे को गोरा करने के लिए, सुंदर बनाने के लिए, चेहरे के दाग धब्बों को हटाने के लिए तरह तरह के ब्यूटी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं और बहुत सारे ब्यूटी पार्लर में ट्रीटमेंट भी कराते हैं, बहुत से कॉस्मेटिक्स का भी सहारा लेते हैं, परंतु ये सारी चीज़ें दोस्तों जब तक आप लोग इस्तेमाल करते हैं तब तक तो ठीक है, उसके बाद हमारा चेहरा फिर वैसे ही हो जाता है। परंतु यदि प्राकृतिक तरीके से अपने चेहरे को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, चेहरे की खोई हुई चमक को वापस लाना चाहते हैं, तो इस होम रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाली रेमेडी शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है शक्कर। शुगर हम सब के किचन में पूरे समय रहती है। जो शुगर होती है दोस्तों, वह हमारे स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। हमारी त्वचा में चमक आती है, हमारे स्किन को टाइट करती है शक्कर। और शक्कर के ये छोटे-छोटे से दाने जो होते हैं दोस्तों, ये हमारे स्किन में से मृत कोशिकाओं को, डेड सेल को बहुत आसानी से रिमूव करते हैं। तो शक्कर आपको यहाँ पर लेना है। यदि शक्कर के दाने आपके यहाँ बहुत मोटे वाले हैं, कई बार मोटी शक्कर भी आती है, कई बार तो थोड़ी बारीक भी आती है, बहुत ज़्यादा मोटे दाने वाली शक्कर है तो हल्का सा उसे बेलन की मदद से कुचल लें। मैंने भी यहाँ थोड़ा सा शक्कर को क्रश किया है। आपको ग्राइंडिंग जार में डालकर पाउडर नहीं बनाना है, मोटे-मोटे ही दाने चाहिए, तभी तो हमारे डेड सेल को रिमूव करेंगी शक्कर के दाने और हमारे चेहरे, हमारे स्किन में आएगी चमक। तो जो नेचुरल रेमेडी है दोस्तों, ये 100% वर्क करती है, इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें और ये लंबे समय तक आपके चेहरे की सुंदरता को बनाकर रखेंगी। बाज़ार के क्रीम तो थोड़े समय के होते हैं दोस्तों, जैसे ही छोड़ेंगे ना वापस चेहरा हमारा सांवला पड़ने लगता है, दाग धब्बे होने लगते हैं। और हमेशा अपने बालों के लिए, अपने स्किन के लिए हमेशा नेचुरल रेमेडी को ही ट्राई करें। तो एक चम्मच मैंने यहाँ शक्कर लिया है और दूसरी चीज़ जो कि मैं यहाँ ले रही हूँ कॉफ़ी। कोई सी भी कॉफ़ी, किसी भी कंपनी की कॉफ़ी आप यहाँ पर ले सकते हैं। कॉफ़ी हमारे बालों के लिए, हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। चेहरे के दाग धब्बों को हटाती है, चाहे वे फोड़े फुंसी के हों, पिंपल्स के हों, एक्ने के निशान हों, उन्हें दूर करती है कॉफ़ी। हमारे चेहरे को फ्रेश बनाती है। एक बड़ा चम्मच भरकर मैंने कॉफ़ी ली है। अगर चम्मच बड़े साइज़ का है तो एक लें, छोटे साइज़ का चम्मच है तो दो चम्मच कॉफ़ी लें। एंटी एजिंग प्रॉपर्टी होती है, हमारे चेहरे पर उम्र का पता नहीं चलता है यदि कॉफ़ी का पैक आप अपने फेस पर लगाते हैं तो। हमारे चेहरे को सॉफ्ट बनाती है, हमारे चेहरे पर चमक लाती है, साथ ही साथ हमारे स्किन को गोरा बनाती है, एक स्क्रब की तरह काम करती है। हमारे चेहरे में, हमारे आँखों के आसपास जो पफीनेस होती है, फूलापन होता है, उसे भी दूर करती है कॉफ़ी। ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट।
होते हैं और हमारे चेहरे को डिटॉक्स करती है, डार्क सर्कल को भी रिमूव करती है। अगली चीज़ लेमन जूस, नींबू का रस। आप सबको पता है भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, सिट्रिक एसिड होता है। लेमन जूस एक नेचुरल ब्लीच है। जब भी हम लोग इसका चेहरे पर इस्तेमाल करते हैं ना, तो प्राकृतिक तरीके से हमारे चेहरे को गोरा रंग देता है नींबू का रस, लेमन जूस। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच के करीब करीब लेमन जूस डाला है, क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं गाढ़ा होना चाहिए, नहीं तो पतला हो जाएगा। केवल आधा चम्मच ही डालें। नींबू का रस हमारे चेहरे से फाइन लाइन, दाग धब्बों को हटाता है। चेहरे पर यदि पिगमेंटेशन है, झाइयाँ हैं तो दूर करता है। साथ ही साथ मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच ग्लिसरीन। किसी भी मेडिकल स्टोर से आपको ग्लिसरीन मिल जाएगी। ग्लिसरीन के तो बहुत से फ़ायदे हैं दोस्तों, बहुत सी मतलब हमारे ब्यूटी के लिए इतनी ज़्यादा आप कह सकते हैं ब्यूटी के लिए तो एक वरदान है ग्लिसरीन, इतनी ज़्यादा फ़ायदे में। चाहे आप अपने होठों पर लगाएं, होठों का फटना बंद होगा, चाहे आप ग्लिसरीन को अपने पूरे चेहरे पर लगाएं, रूखी सूखी बेजान त्वचा में भी जान आ जाती है। तो ये तो मैंने आपको कॉफ़ी का, ग्लिसरीन का स्क्रब बनाना बता दिया, जिसका इस्तेमाल मैं आगे वीडियो में बताऊंगी कि कैसे इस्तेमाल करना है। स्क्रब करने के बाद 10 मिनट स्क्रब कर लें आप, जब वॉश कर लेंगे उसके बाद आपको एक फेस पैक भी लगाना है। बेसन लिया है दोस्तों, तो चलिए पहले प्रिपेयर कर लेते हैं, फिर दोनों का एप्लीकेशन देखते हैं। बेसन आपको यहाँ लेना है, टू टीस्पून बेसन लिया है, चुटकी भर हल्दी, आप देख सकते हैं मैंने चम्मच की नोक से हल्दी डाली है। मैंने इसमें वन एट्थ चम्मच या वन फोर्थ भी नहीं डाला, केवल एक चुटकी पिंच बेसन में मिक्स हो गई, आपको पता भी नहीं चल रहा है कि इसमें हल्दी है। हल्दी ज़रूर इतनी सी डालें, चुटकी भर ज़रूर डालें, चेहरे पर पीलापन नहीं आएगा। हल्दी हमारे रंग को निखारती है, एंटीसेप्टिक एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, हमारे त्वचा पर ताजगी लाती है। पुराने समय से ही हल्दी का इस्तेमाल चेहरे के रंग को निखारने के लिए किया आता जा रहा है और आज इस आधुनिक युग में भी हल्दी वाला उपटन वर वधू को आज भी लगाया जाता है। इतनी फ़ायदेमंद औषधि है, बहुत बढ़िया मेडिसिनल प्रॉपर्टी है। अगली चीज़ हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं दोस्तों, दही। दही क्या होती है? दही तो विटामिन सी, विटामिन डी का भंडार है दोस्तों, और दही से हमारी स्किन बहुत ही अच्छी सॉफ्ट होती है, हमारे स्किन को नरिश करती है, हमारे स्किन को मॉइस्चराइज करती है, हमारे स्किन के अंदर तक के जाकर हमारे स्किन को हाइड्रेट करती है दही। ये पैक तैयार है। हमने यहाँ बेसन, एक चुटकी हल्दी डाला है, साथ ही साथ एक बड़ा चम्मच भरकर मैंने इसमें दही डाला है। दही डालकर आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ये जो पैक है दोस्तों आपके चेहरे की स्किन को टाइट करेगा, चेहरे के चेहरे में जो रिंकल्स की प्रॉब्लम होगी दोस्तों वह दूर होगी, पिगमेंटेशन दूर होगा, चेहरे पर अद्भुत निखार आएगा, चांद के जैसा चमकता दमकता चेहरा दिखेगा दोस्तों। यदि इस तरह से आप अपने चेहरे पर स्क्रब करें और फिर इस फेस पैक को लगाएं। मेरे कहने से ये दोनों रेमेडी एक साथ ट्राई करें और ज़रूर करें। हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाली रेमेडी शेयर की। आप देख सकते हैं मेरी बेटी से आपको कॉफ़ी वाला स्क्रब, कॉफ़ी, लेमन जूस जो हमने इसमें डाला है दोस्तों, ग्लिसरीन, ये सारी चीज़ें हमने जो इसमें डाली है, लेमन जूस, इस स्क्रब को चेहरे पर लगाएँ। आप पहले पूरे चेहरे पर लगा लें, उसके बाद पाँच मिनट तक हल्के हल्के हाथों से मसाज करें। शक्कर के जो दाने हैं ना दोस्तों, ये क्या करेंगे, आपके चेहरे से सारे डेड सेल्स को रिमूव करेंगे। त्वचा पर बहुत बढ़िया निखार आएगा, ग्लो आएगा और आपको खुद को अपना चेहरा बड़ा ही खूबसूरत लगेगा। चेहरे पर एक भी दाग धब्बे होते हैं ना दोस्तों, तो हमारी खूबसूरती को बिगाड़ देते हैं, हमारा कॉन्फिडेंस भी कम होने लगता है। और इस तरह से यदि सप्ताह में आप दो बार भी कॉफ़ी वाला स्क्रब करते हैं और बेसन वाला फेस पैक लगाते हैं तो आपको शायद ब्यूटी पार्लर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतना ये फ़ायदेमंद है ये रेमेडी। तो हल्के हाथों से मसाज करते हुए आप इसे लगाएं। आप चाहें तो मसाज करने के बाद इसे दो तीन मिनट ऐसे ही चेहरे पर रहने दें, क्योंकि कॉफ़ी जो होती है हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है। चेहरे पर मान लीजिए पिगमेंटेशन है, झाइयों की परेशानी है, तो वह भी दूर होगी। सन टैन के कारण, सूर्य की यूवी रेस के कारण कई बार हमारे स्किन में चेहरे पर टैनिंग हो जाती है। आपकी टैनिंग को रिमूव करेगा ये स्क्रब और साथ ही साथ आपके स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और अब आप चेहरे को धो लें। उसके बाद ये देखिए मेरी बेटी ने फेस वॉश कर लिया है और अब लगाया है बेसन का फेस पैक, जिसमें बेसन है, दही है, चुटकी भर हल्दी है, सारी पौष्टिक चीज़ें हैं। इतने सारे न्यूट्रिएंट्स आपके स्किन को मिलेंगे तो स्किन तो हेल्दी रहेगी। आप देख सकते हैं मेरी बेटी के स्किन में खुद में बहुत अच्छी चमक आ गई है जब उसने कॉफ़ी वाले स्क्रब्स के बाद अपने चेहरे को वॉश किया है। तो आप उंगलियों की सहायता से लगाएं, ब्रश की सहायता से लगाएं और कम से कम 10 मिनट तक इस फेस पैक को अपने चेहरे पर लगा कर रखें। 10 मिनट्स के बाद साफ पानी से आप अपने चेहरे को धो लें और फिर आप बोलेंगे अरे वाह, हमारा चेहरा तो बिल्कुल चांद के जैसा चमकता दमकता सा हो गया है। और इसे सप्ताह में दो बार यूज़ करने से ये फ़ायदा होगा दोस्तों कि आपके चेहरे के जो भी छोटे मोटे दाग धब्बे होंगे, झाइयाँ होंगी, डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है, सारी चीज़ें दूर होंगी। मुहासे के कारण यदि परेशान है तो भी इस पैक को जरूर लगाएं। बेसन क्या करता है दोस्तों, हमारे।